शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर ने कहा है कि राज्य में 5000 एन.टी.टी शिक्षकों की भर्ती में शैक्षणिक योग्यता में छूट देने का मामला प्रदेश सरकार केंद्र के साथ उठाएगी। रोहित ठाकुर ने शिमला में पत्रकारों से अनौपचारिक बातचीत में कहा कि केंद्र सरकार की शर्तों के मुताबिक एन.टी.टी भर्ती के लिए दो वर्षीय नर्सरी टीचर प्रशिक्षण डिप्लोमा होना जरूरी है, लेकिन प्रदेश में इस तरह के डिप्लोमा धारक उम्मीदवार न होने की वजह से 5000 एन.टी.टी शिक्षकों की भर्ती नहीं हो पा रही है, क्योंकि प्रदेश में नर्सरी शिक्षण प्रशिक्षण प्रदान करने वाले संस्थान एक वर्षीय डिप्लोमा ही प्रदान करते हैं। इन शिक्षकों की भर्ती न होने के कारण केंद्र से मिलने वाली राशि के लैप्स होने का खतरा पैदा हो गया है। शिक्षा मंत्री ने कहा कि केंद्र सरकार प्री नर्सरी स्कूलों के लिए अनुदान देती है और राज्य में एन.टी.टी शिक्षकों की भर्ती का मामला पूर्व भाजपा सरकार के समय से लंबित है। रोहित ठाकुर ने कहा कि उच्च शिक्षा विभाग में 2000 और प्राथमिक शिक्षा विभाग में शिक्षकों के 10,000 पद खाली है, इन्हें जल्द भरा जाएगा। उन्होंने कहा कि इनमें से 50% पद पदोन्नति के आधार पर भरे जाएंगे। उन्होंने ये भी कहा कि सरकार ने शिक्षा विभाग से ग्रीष्मकालीन अवकाश वाले स्कूलों में छात्र संख्या को लेकर रिपोर्ट मांगी है। इसके बाद सरकार निर्धारित संख्या से कम संख्या वाले विद्यार्थियों के स्कूलों को जारी रखने के बारे में फैसला करेगी।